बाई और बहनों, बीते कुछ समय में दीदी के फैसले, बंगाल की राजनीती का सबसे बड़ा ओपिनियन पोल भी बन गया है और एक्जिट पोल भी बन गया है। दीदी का हर एक्षन देख लीजिए, सब कुछ पस्ट नजर आता है। शुरुवाती रुख पता चला, तो दीदी भवानी पूर सीट छोड़कर नंदिग्राम पहुँच गई। नंदिग्राम जाकर लगा और उन्हें लगा कि यहां आकर गल्ती कर दिये हैं। और अब तक का जो बोलिंग का मूर है, जो काम पूरा बंगाल करना चाहता था, वो आज नंदिग्राम पहले ही कर रहा है। गुस्से में वो नंदिग्राम के लोगों के अपमान पर उतर आई। पहले चरण की वोटी होने के बाद उनकी बौकला हाट और बढ़ गई है। कल ही दीदी ने देश के कई नेताओं को संदेश भेश कर मदद की अपील की है। जो लोग दीदी की नजर में बाहरी है, तुरीस है, जीने वो कभी मिलने तक का समय नहीं देती थी, अब उनसे समर्थन मांग रही है। साथियों, आप सोचिए, दस साल मुख्यमंत्री रहते, अगर मंगाल की सेवा की होती, तो दीदी ये करना पड़ता क्या। क्या तीन दीन एक ही छेत्र में गुजारने के लिए मजबूर होना पड़ता क्या। EVM को गाली वो पहले ही दे चुकी है, चुनावायो को कटगरे में वो पहले ही खड़ा कर चुकी है। दीदी, ओ दीदी, आपका व्यहवार, आपके शब्द, आपकी बोकलाहर्ड बंगाल के लोगों में चर्चा का विशय बने हुए है। आपने बंगाल के साथ विश्वास गात किया। अब आप बंगाल के विनम्र और समरुद भासा, सवस्कार यहां की मान मर्यादाओं का भी अपमान कर रही है। आपने बंगाल के विश्वास गात का विश्वास गात का विश्वास गात किया।